एन पी ची ऐल गया है तो वीडियो सुरू करने से पहले अगर आभी तक आपने हमार चैनल को सबस्क्राइब नहीं किया है तो रख लें तो सबसे पहले हम बात कर लेते हैं इंपी सेयल का जो इंपोर्टेंट डेट्स और एप्लिकेशन फी क्या क्या होने वाला है तो आपका जो अप्लिकेशन है वह 11 अप्रेल जिसका लास्ट डेट आपका 28 अप्रेल 222 तक पे करना है उसके बाद जो आपका एक्जाम डेट है वह अभी मेंसन नहीं क्या गया है वह आपको एक्जाम से पहले नोटिफाई कर दिया जाएगा और रहां एडमीट काड तो एडमीट काड आपका एक्जाम से पहले पप्लिस कर दिया जाएगा उसके बाद हम देख लेते हैं अप्लिकेशन फी तो एप्लिकेशन फी जो होने वाला है वह जेनरल ओवी से और एडवली एस के लिए 500 रुबीस होने वाला है एस्टी एस्टी और पी एच के लिए कोई अप्लिकेशन फी नहीं है यानिकी जीरो इसके बा बात कर ले तो आपका एज लिमीट अठाइस अप्लिकेशन नहीं किया गया है वही मेक्सिम्म एज है वह आपका 26 होना चाहिए क्योंकि आपका जो एजुकेशनल रिक्वाइर्मेंट होगा वह बीई बीट्यक या बीसी कंप्लिक रहना चाहिए उसके हिसाब से अभी मिनिम जाते हैं इसके बाद इसमें आपको कुछ एलेक्सन तुरुट गेट इग्जामिशन की तुरु आपको मिल सकता है अब हम बात कर लेते हैं टोटल पोस्ट और इसका क्या-क्या इलिजिबिलीटी कैटेरिया होने वाला है तो हम आपको बतादे इसमें टोटल आपको 325 पोस अब जो बेकलोग Candidate है उसके लिए 10 पोस्ट दिया गया है रेगलाग्यड और बेकलोग कैटेरिया है इसका आप डिए जो है वह यूटीब में आप बहुत सरे वीडियो उपलब दे, उससे देख सकते है तो हम बात कर लेते हैं इसका इलिजिबिलेटी या क्रेश्यरिया क उसके बाद आपका gate जो NTE का इजाम होता है National Test Agency उसका आपका completed रहना चाहिए है पार्शine रहना चाहिए जो देर का 22 से 22 से में आपका जी एल्टी इख कम कौने में कौलिफाइड झाहिए द्याओ करें चाहिए अब हम कार टेग्री वाइस वेकें पिर इसके बाद जो दूसर ट्रेड है वो केमिकल इसमें टोटल पच्चास सीथ है जिसमें जनरल के लिए 19, EWS के लिए 5, OWC के लिए 14, SC के लिए 8 और ही एश्टी के लिए 4 सीथ है इसके बाद तीसे नवर में इलेक्ट्रिकल ट्रेड है जिसमें टोटल 57 पोश्ट है इसमें जैनरल के लिए 22, EWS के लिए 6, OVC के लिए 16, SC के लिए 9, St के लिए 4 शीट है फिर इसके बाद आपना था Electronics, इसमें Total आपका 25 शीट है जिसमें General के लिए 10, EWS के लिए 2, OVC के लिए 7, SC के लिए 4, St के लिए 2 सीट है इसके बाद आपका आता है Intrumentation इसमें टोटल आपका 25 सीट है जिसमें जनरल का 10, EWS का 2, OVC के लिए 7, SC के लिए 4 और HT के लिए 2 सीट है फिर इसके बाद आपका आता है सिभील, सिभील में आपका 45 सीट है, जिसमें से जनरल के लिए 18, EWS के लिए 4, OVC के लिए 13, SC के लिए 7 और HT के लिए 3 सीट है, तो टोटल आपका सीट जो हो जाता है 325, जिसमें से कि जनरल का 127, EWS का 31, OVC का 93, SC का 25 और HT का 24 सीट है, तो कर 325 सीट इसके बाद हम बात कर ले थे कि आपका फोर्म कैसे भरा जाना है तो फोर्म आपका जो 11 अप्रेल से फील आप होना होता है उसके हम आपको वीडियो उपलफ्ट करा देंगे तब तक आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके क्योंकि जैसे ही वीडियो आता है जैसे इस नोटिपिकेशन मिलता है फोर्म आप्लाइ करने का वैसे इस वीडियो आपको जल से जल उपलफ्ट हो जाएगा उसके वाद है यहाँ आप नीचे से आप इसका नोटिपिकेशन भी डाउनलोड करके पूरा पेज को पढ़ सकते हैं तो इसके साथ हमारे वीडियो कहता है में तब तक के लिए बाई जैहिंद बंदे मातरा